गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं Miss Ali and you are watching Miracle Unique classes, जहां आप सीखते हो इंग्लिश हिंदी के थ्रू और वो भी बिल्कुल अमेजिंग वे से। आज की वीडियो है बाकी वीडियोस से काफ़ी हटकर, क्योंकि बाकी वीडियोस मैं चैप्टर वाइज बनाता जा रहा था कई दिनों से, लेकिन आज एक ऐसी वीडियो लेकर के आया हूं जो आपको हिला देने के लिए काफ़ी होगा। आप अमेज्ड हो जाओगे, आप शॉक्ड हो जाओगे और काफ़ी ज़्यादा प्लीज्ड भी हो जाओगे इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे फुल फॉर्म्स की हम बात करने वाले हैं और कुछ ऐसे शॉर्ट फॉर्म की बात करने वाले हैं जो हमारे दैनिक जीवन में अक्सर इधर उधर यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ दिखते रहते हैं और हमें उनका फुल फॉर्म पता नहीं होता है। अगर ऐसे फुल फॉर्म हमें पता नहीं हो, किसी ने अगर हमसे कुछ पूछ दिया और अगर हम ना बता पाएँ तो लोग हमारी एजुकेशन, हमारे टैलेंट और हमारी क्वालिफिकेशन पे उंगली उठाते हैं, कलंकित करते हैं कि क्या पढ़ाई करते हो, यही पढ़ते हो, तुमने ग्रेजुएशन कर रखी है भाई, तुमने इंटरमीडिएट कर रखा है, तुमने मैट्रिक कर रखा है और बताओ तुम ये जानते भी नहीं। सो बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाते हैं आपकी टेस्टिंग के लिए जो आपसे बहुत अलग अलग तरह के फुल फॉर्म्स पूछ लिया करते हैं। या हमारे रोज़मर्रा के जीवन में, दैनिक जीवन में बहुत सारे ऐसे फुल फॉर्म्स हैं जिनकी जानकारी हमें नहीं होती है, उनका यूज शॉर्ट फॉर्म में ही हो रहा होता है, जहाँ तहाँ भी आप उसको शॉर्ट फॉर्म में ही देखते हो, फुल फॉर्म में नहीं देखते। लेकिन आपके अंदर एक डिज़ायर जगती होगी कि आखिर इसका फुल फॉर्म क्या होता है। मेरे अंदर भी कई दिनों से, कई महीनों से, कई सालों से ये डिज़ायर्स थी कि कुछ ऐसे फुल फॉर्म्स हैं जिनकी, मतलब कहने कुछ ऐसे शॉर्ट फॉर्म हैं जिनकी फुल फॉर्म्स मुझे पता नहीं है, तो आखिर उनका फुल फॉर्म्स का, आ, उनका शॉर्ट फॉर्म का जो फुल फॉर्म है वो क्या है। तो आज कुछ ऐसे शॉर्ट फॉर्म का फुल फॉर्म लेकर आया हूं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप मचल कर रह जाओगे और आप मेरा धन्यवाद ज़रूर प्रकट करोगे, शुक्रिया या thank you ज़रूर कहोगे, क्योंकि ऐसे शॉर्ट फॉर्म की फुल फॉर्म की ज़रूरत आपको कई सालों से होंगी। लेकिन आज इस वीडियो को देखने के बाद कई सालों का जो वेटिंग है, कई सालों की जो आपके अंदर का क्वेश्चन है, वो हमेशा के लिए फॉर एवर रिमूव हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, मैंने लिखा है सबसे पहले जियो, उसके बाद OBC, pin code, pan code मैंने pan card, BMW, SIM, DP, PUBG, WiFi, NRC. ये दस ऐसे शॉर्ट फॉर्म्स हैं जो जो आपने देखा ही होगा। ये दस ऐसे शॉर्ट फॉर्म हैं जिनको आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा, इसमें कोई शक नहीं है। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि क्या ये सब के सब शॉर्ट फॉर्म आपने नहीं देखे हैं। यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ इधर उधर आपको ये सब दिखते रहते हैं, लेकिन आप इनके फुल फॉर्म नहीं जानते हो, पर don't worry, चलो आज देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है हमारा जियो। जियो का फुल फॉर्म क्या होता है, जैसा कि यहाँ पे जियो लिखा हुआ है, और जियो जे से होता है जॉइंट, आई से होता है इम्प्लीमेंटेशन और ओ से होता है अपॉर्चुनिटीज़, यानी जॉइंट इम्प्लीमेंटेशन अपॉर्चुनिटीज़, ऐसे आपको याद रखना है। तो फिर से एक बार, जियो का फुल फॉर्म है जॉइंट इम्प्लीमेंटेशन अपॉर्चुनिटीज़। पहले पता नहीं था ना, चलो कोई बात नहीं, दूसरे को देखते हैं। obc, ओ, obc आपने सुना होगा, क्योंकि हमारे जो कास्ट्स हैं उनको कुछ कैटेगराइज किया हुआ है, उनके कुछ श्रेणी वाइज किया हुआ है, जिनकी एक श्रेणी अपनी बताई गई है। आपने फॉर्म्स भरा होगा तो फॉर्म्स में आपने ये चीज़ ज़रूर देखी होगी। तो obc को फुल फॉर्म में हम क्या कहते हैं? ओ से होता है अदर, बी से होता है बैकवर्ड और फिर सी से होता है क्लास, यानी अदर बैकवर्ड क्लास। बैकवर्ड तो आप समझते हो ना, पिछड़ा हुआ, ठीक है, कोई अन्य पिछड़ा हुआ जो वर्ग है उसको कहते हैं obc. ये मीडियम लेवल के ये कास्ट होते हैं, इसमें मीडियम लेवल के, न ऊपर के होते हैं न ज़्यादा नीचे के होते हैं, ये मध्यम वर्ग के होते हैं। चलो तीसरे की बात कर लेते हैं, pin, P I N, pin code आपने अक्सर यूज़ किया होगा। तो पिन का मतलब क्या होता है? पी से होता है पर्सनल, आई से होता है आइडेंटिफिकेशन और एन से होता है नंबर, यानी पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, पिन। है ना अमेजिंग? देखते हैं नेक्स्ट, पैन। pan card आपने बनवाया होगा, नहीं भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन pan card, आधार कार्ड ये हमारे ज़रूरत की बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि हमारे पास होना चाहिए। तो पैन, पी से होता है परमानेंट, ए से होता है अकाउंट और एन से होता है नंबर, यानी परमानेंट अकाउंट नंबर, पैन, ठीक है। और कार्ड को तो आप कार्ड ही बोलते हो, उसका फुल फॉर्म नहीं है। तो पिन और पैन दोनों को एक बार रिपीट कर देना चाहूँगा मैं। पिन यानी पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर और पैन यानी permanent account number. Okay, five की बात करते हैं, बी एम डब्ल्यू। जैसा कि आप देख रहे हो बी एम डब्ल्यू ये बहुत ही महंगी, बहुत ही एक्सपेंसिव कार है, है ना, रॉयल कार है ये एक तरह से। आपने नाम ज़रूर सुना होगा, शायद आपने देखा भी होगा। तो बी एम डब्ल्यू को हम फुल फॉर्म के रूप में क्या कहते हैं? तो बी से होता है बेवेरियन, ओके, एम से होता है मोटर और डब्ल्यू से होता है वर्क्स, बेवेरियन मोटर वर्क्स। चलो नेक्स्ट को देख लेते हैं जरा, SIM. This is very important, most important thing, SIM. SIM का अपने आप में फुल फॉर्म क्या है? एस से होता है सब्सक्राइबर, आई से होता है आइडेंटिफाई और फिर एम से होता है मॉड्यूल, यानी एस सब्सक्राइबर, आई आइडेंटिफाई और फिर एम यानी मॉड्यूल, सब्सक्राइबर आइडेंटिफाई मॉड्यूल। चलो सातवीं को देख लेते हैं जरा। सातवां है dp. <laughs> इसको भला कौन नहीं जानता है, बच्चे बच्चे तक जानते हैं dp के बारे में। dp, डी से होता है डिस्प्ले और पी से होता है पिक्चर। डिस्प्ले पिक्चर वही व्हाट्सएप पे जो आप लगाते हो अपनी तस्वीर, dp. तो डी से डिस्प्ले और पी से पिक्चर। Pubg की बात कर लेते हैं भाई, दुनिया का सबसे फेमस गेम, सबसे ज़्यादा कमाने वाला गेम और सबसे ज़्यादा चलने वाला गेम Pubg. Pubg में चार लेटर हैं, चारों का ज़रा देख लेते हैं। पी से होता है प्लेयर्स, you से होता है अननोन्स, बी से होता है बैटल और फिर जी से होता है ground. Players, unknowns, battle, ground. नौवे की बात कर लेते हैं, wifi. wifi के बारे में भला कौन नहीं जानता है। आजकल टेक्नोलॉजी के ज़माने में जब हमारे पास डेटा ख़त्म हो जाता है तो हम wifi कनेक्ट करके, है ना, पूरे करते हैं। wifi, डब्ल्यू से होता है वायरलेस, मैं इधर आ जाऊँ ज़रा। डब्ल्यू से होता है वायरलेस, आई से होता है, मेरा मतलब है डब्ल्यू आई से होता है वायरलेस और एफ आई से होता है fidelity. Okay, W I wireless, F I fidelity. और सबसे लास्ट की बात कर लेते हैं N R C. N R C पे तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक हुआ था, काफ़ी ज़्यादा हड़ताल हुआ था। एन आर सी, एन का मतलब है नेशनल, आर का मतलब है रजिस्टर और सी का मतलब है सिटीजनशिप। फुल रूप से हम कहें तो national register of citizenship. So dear students, ये थे आज के हमारे 10 ऐसे शॉर्ट फॉर्म जिनका फुल फॉर्म हम सबको पता नहीं है, यानी 90% लोग फुल फॉर्म से बेखबर हैं। लेकिन आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको तो पता चल ही गया होगा कि इनके फुल फॉर्म्स क्या होते हैं। एक बात और, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जहाँ तक मुझे लगता है, आपको कितना लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये सब के सब जितने भी आपके शॉर्ट फॉर्म दिखे हैं या जिसके फुल फॉर्म आपने अभी देखे, इनको वीडियो को पॉज करके ज़रूर लिखना, क्योंकि आपके ये दैनिक जीवन में, डेली रूटीन में अक्सर इस्तेमाल में आता रहता है और अक्सर आपको ज़रूरत पड़ सकती है इनके फुल फॉर्म्स की। दूसरों तक भी ये वीडियो को पहुंचाओ, जिन लोगों को पता नहीं है ये सारे शॉर्ट फॉर्म का फुल फॉर्म, उन लोगों को भी पता चल जाना चाहिए कि आखिर इन सब के फुल फॉर्म क्या होते हैं। ये हम सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितना ज़्यादा हो सके आज शेयरिंग कर दो भाई, आपका हक बनता है, आपका अधिकार है, आपकी जिम्मेवारी है कि आप इस वीडियो को पूरा का पूरा जितना हो सके शेयर करो और कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताना कि ऐसी वीडियोस की ज़रूरत आपको और है तो मैं फिर से थोड़ी सी मेहनत करके ऐसे और भी बहुत सारे शॉर्ट फॉर्म लाऊंगा फुल फॉर्म के साथ। तब तक के लिए हैव अ गुड डे।